हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल the study scan में। देखिए, आज की वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा देर नहीं लेने वाला, क्योंकि आज हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आए स्कूल में भी और इस चैनल पे भी कि आखिर सर हमें ये बताइए कि अगर हम पढ़ें तो कितनी देर पढ़ें। इधर से मम्मी टोकती हैं, पापा टोकते हैं। उसी के लिए आज हमारे साथ एक महान सदस्य जो कि एक मनोवैज्ञानिक भी हैं, यानी कि साइकोलॉजिस्ट भी हैं, उनसे हमने बात की और उन्हें हम आपके सामने लेके आ रहे हैं, जो आपको बाकायदा समझाएंगे कि अगर आपको सफल होना है, सफलता चाहिए तो आपको रेगुलर यानी नियमित रूप से आपको कितनी पढ़ाई करनी है। तो आगे की वीडियो में उन्हीं को हैंडओवर करता हूं। तो देखिए, welcome कीजिए मिस्टर चमन शर्मा, जो कि एक साइकोलॉजिस्ट मनोवैज्ञानिक भी हैं। आज आपकी इस प्रॉब्लम का एक सटीक सॉल्यूशन और सटीक आंसर लेके आपके सामने है। आइए देखते हैं उनकी बात।
दोस्तों आपका स्वागत है the study scan पर। The study scan पर आप अब तक फिजिक्स के क्वेश्चन और मैथ के क्वेश्चन और टॉपिक समझते रहे और पढ़ते रहे, परंतु आज the study scan पर एक ऐसा वीडियो आपके सामने आ रहा है, एक ऐसा मंत्र मैं लेके आ रहा हूं जिसमें कि आप अपना स्कूल टॉप कर सकते हैं, कॉलेज टॉप कर सकते हैं और यहाँ तक कि अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, चाहे आईएएस हो, चाहे पीसीएस हो या सीए का हो या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, उसको आप क्रैक कर सकते हैं। तो वो मंत्र कौन सा है, आइए मैं आपको ले चलता हूँ उसी मंत्र की ओर। जैसा कि मुझसे कई स्टूडेंटों ने ये पूछा कि सर ये बताइए कि आखिर हमें कितने घंटे या कितने समय तक पढ़ना चाहिए। तो मैं आपको आज वही चीज़ बता रहा हूँ कि इस क्वेश्चन का कि हमें कितने घंटे पढ़ना चाहिए, कितने समय तक पढ़ना चाहिए स्कूल में, कॉलेज में टॉप करने से और उस मंत्र से उसका क्या मतलब है। तो आइए मैं आपको सभी चीज़ें उदाहरण दे करके बताऊंगा, बड़े शांत से सुनिए और इस वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो का सार पूरी तरीके से एंड तक आपको मिलेगा और एक ऐसा मंत्र मिलेगा कि आप स्कूल भी टॉप करेंगे, कॉलेज भी टॉप करेंगे और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो उसको भी क्रैक करेंगे। अगर ऐसा ना हो तो आप, मेरा नाम Chaman sir है, आप उसको चेंज करने के लिए कह सकते हैं। ये मेरा दावा है कि ये वाला मंत्र कोई भी आईएएस, पीसीएस क्रैक कर चुके जो भी अभ्यर्थी है वो इसको गलत नहीं ठहरा सकता, ये दावा है। तो आइए जानते हैं उस मंत्र को। जैसे मैं आपको उदाहरण देके बताता हूं कि कोई आपके परिवार में या आपके रिश्तेदारी में कोई अगर बच्चा क्लास फर्स्ट में पढ़ता है। कौन सी क्लास में पढ़ता है? फर्स्ट में। तो फर्स्ट का मतलब 1 और 1 का मतलब 1 घंटा। तो 1 घंटे में मिनट होती हैं 60। बस आपको करना क्या है कि जिस क्लास में आप पढ़ते हैं उसको मिनट में तब्दील करिए। बिल्कुल मैथमेटिक्स से जुड़ा हुआ बता रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में पूरी तरीके से यह समझ आएगा कि जितनी क्लास में आप पढ़ते हैं उसको मिनट में तब्दील कीजिए। यानी कि फर्स्ट क्लास में अगर आप पढ़ते हैं या आपके कोई परिवार में बच्चा पढ़ता है तो 60 मिनट हो गए। अब क्या करना है आपको कि उसको 2 से डिवाइड करना है। किससे डिवाइड करना है? 2 से डिवाइड करना है। तो आइए देखते हैं। देखिए 60 को जब आप 2 से डिवाइड करेंगे तो वह आ जाएगा 30 और ये हो गया मिनट। यानी कि अगर आपके परिवार में या कोई भी बच्चा फर्स्ट क्लास में पढ़ता है तो उसको 30 मिनट तक पढ़ना होगा। परंतु इस 30 मिनट में मैं एक चीज़ आपको समझा दूं कि इस 30 मिनट में ना तो उस बच्चे का स्कूल में जो समय लगता है पढ़ने में उसको नहीं, उसको जोड़ना है, ना ही अगर वो ट्यूशन पढ़ रहा है कोई भी तो ट्यूशन में लगा हुआ समय भी नहीं जोड़ना है, और ना ही इन दोनों का जो होमवर्क है उसको करने में जो वो पढ़ता है वो भी नहीं लगाना है। यानी कि ये जो 30 मिनट निकल के आए हैं फर्स्ट क्लास के बच्चे के लिए, ये है सेल्फ स्टडी। क्या है? Self study. यानी कि अगर फर्स्ट क्लास का बच्चा 30 मिनट तक सेल्फ स्टडी करता है, चाहे वह अपनी किताब पढ़ता है, चाहे वह राइटिंग करता है, चाहे वह कोई भी एग्जाम्पल देखता है, चाहे वह कोई क्वेश्चन याद करता है, तो 30 मिनट अगर वो बच्चा पढ़ ले ईमानदारी से, किसी को दिखाने के लिए नहीं, अगर वो ईमानदारी से 30 मिनट के लिए पढ़ ले रेगुलर, तो वह 100% अपनी क्लास में क्या, अपने स्कूल में टॉप कर सकता है। अब आइए फर्स्ट क्लास से हम थोड़ा सा बढ़ते हैं, मेन मेन क्लासें लेंगे आपको। देखिए फिफ्थ क्लास में जैसे 5 है ये क्लास, इसको मिनट में हम नहीं बदल रहे क्योंकि वो उतना ही आएगा जितना कि आप 2 से डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड 2 से ही करना है। तो जब 5 को 2 से डिवाइड करेंगे 2 1 2, यानी कि 2 और हाफ, यानी कि 2.5 घंटे। कितने?
2.5 घंटे। तो 5th class का बच्चा जो है अगर 2.5 घंटे तक ईमानदारी से सेल्फ स्टडी कर ले, फिर से मैं कहूँगा, बार बार कहूँगा कि उसमें स्कूल के पढ़ने का और उसके होमवर्क का नहीं जोड़ना जाना चाहिए, ट्यूशन के पढ़ने और उसके होमवर्क का नहीं जोड़ना जाना चाहिए, वह होना चाहिए केवल ये 2.5 घंटे सेल्फ स्टडी के। अब आते हैं, अब बहुत समय नहीं लेंगे कि अगर हम अब लेते हैं जो आपकी बोर्ड की क्लास होती है, यानी कि 10th class, चाहे वो CBSE board हो, UP board हो, ICSE board हो, कोई भी बोर्ड हो, 10th class लेते हैं, 10 का करते हैं हाफ, यानी 2 से डिवाइड करते हैं तो कितना आया 5। यानी कि 10th class का बच्चा बोर्ड एग्जाम दे रहा है, अगर वो 10th class का बच्चा 5 घंटे तक सेल्फ स्टडी करता है, इसमें भी मैं कहूँगा कि सेल्फ स्टडी अगर करता है तो वह बच्चा अपनी क्लास में ही नहीं स्कूल में टॉप कर सकता है। अब आते हैं अगला जो लास्ट बोर्ड एग्जाम होता है 12th को भी 2 से डिवाइड करेंगे 6 आवर्स। तो 12वीं का बच्चा अगर 6 घंटे तक सेल्फ स्टडी कर लेता है तो उसको टॉप करने से कोई नहीं रोक सकता। अब देखिए, ये वाला जो वीडियो है ये केवल बोर्ड वाले स्टूडेंटों के लिए ही नहीं है, आगे जो ग्रेजुएशन करते हैं किसी भी स्ट्रीम में तो उसको मैं आपको बता दूं, जैसे बीए हो या बीएससी हो, कोई भी ग्रेजुएशन हो, तो जब उसके फाइनल ईयर को हम जोड़ेंगे तो 12 + 3 यानी कि 15, 15 का जब आप हाफ करेंगे तो वह हो गया 7.5 घंटे। यानी कि अगर ग्रेजुएशन, कोई सी भी ग्रेजुएशन हो, बीए हो, बीबीए हो, बीसीए हो, बीटेक हो, वो अगर 7.5 घंटे सेल्फ स्टडी, अभी भी मैं कहूँगा सेल्फ स्टडी अगर कर लेता है तो उसको टॉप करने से कोई नहीं रोक सकता। अब देखिए, अब इसके बाद आ जाती है कॉम्पिटिटिव, क्योंकि अधिकतर जो कंपटीशन होते हैं, चाहे आप आईएएस को ले लें, चाहे पीसीएस को ले लें, चाहे पीपीएस को ले लें, आईपीएस को ले लें, वो ग्रेजुएशन के बाद होता है। तो ग्रेजुएशन बाद वाला मैं आपको बता दूं कि देखिए 12 साल तो 12th में लगी नॉर्मली रूप में, 3 साल आपको ग्रेजुएशन में लगी। ये मैं बताता हूँ, लिख देता हूँ आईएएस, पीसीएस या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम। तो 12 साल इंटर तक लगी, 3 साल ग्रेजुएशन में लगी। अब अगली 1 साल हम जोड़ रहे हैं आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, चाहे वो आईएएस हो या पीसीएस या कोई भी। तो 12 + 3 + 1 यानी कि कितना हुआ 16। तो 16 को भी हम 2 से डिवाइड कर रहे हैं, तो 2 से डिवाइड करने पर ये आता है 8 घंटे।
8 घंटे, यानी कि अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है, IAS, PCS या कोई भी, अगर वह ईमानदारी से 8 घंटे तक, ये क्या है, सेल्फ स्टडी, 8 घंटे तक अगर सेल्फ स्टडी कर लेता है, परंतु ये देखिए, ये चाहे 30 मिनट की पढ़ाई हो, 2.5 घंटे की पढ़ाई हो, 5 घंटे की पढ़ाई हो, 6 घंटे की हो या 7.5 घंटे या 8 घंटे की, इसमें रेगुलरिटी मस्ट होती है। ऐसा नहीं है कि आप एक दिन तो आपने अपनी जो हाफ निकल के आया वो कर ली पढ़ाई और 4 दिन तक नहीं की। हमेशा रेगुलरिटी सफलता की ओर ले जाती है। तो 8 घंटे तक अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम का बच्चा अगर तैयारी कर रहा है, सेल्फ स्टडी कर रहा है, तो वह उस कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक कर सकता है 100%। तो यही है वह मंत्र जो कि आपको ले जाएगा टॉपर्स की ओर, जो कि आपको ले जाएगा किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्रैक करने के लिए और उसमें सफल होने के लिए। तो साथियों, आपको ये जो मंत्र है ये कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। परंतु इसको अगर कोई अपनाता है, इसको कोई अपनाता है और अपनाने के बाद अगर वो टॉपर्स की श्रेणी में आता है या उस कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर इतना ईमानदारी से करने के बाद भी अगर वो नहीं कर पाता टॉप या क्रैक, तो वो भी क्या कहते हैं, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। परंतु ये दावा है कि अगर ये सेल्फ स्टडी और रेगुलर अगर ये हाफ करते हुए जितने घंटे और मिनट आ रहे हैं अगर आपने कर लिए तो आप बन सकते हैं टॉपर और आप कर सकते हैं क्रैक कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम। तो देखते रहिए the study scan को। पढ़ाई के जो भी टॉपिक है उनको तो हम लेकर के ही आ रहे हैं आपके लिए, अधिकतर अलग अलग सब्जेक्ट के आपके लिए। इसी तरीके से हम कई और सफलता के मंत्र लेकर के आते रहेंगे। तो देखते रहिए the study scan. अगर आपने पहली बार इस चैनल को देखा है तो इसी तरीके के वीडियो प्राप्त करने के लिए आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि यूट्यूब एक ऐसा माध्यम है जो आपको देता है ऐसा समुद्र जिसका कोई भी अंत नहीं है और सफलता उसके छुपी हुई है अंत तक। तो देखते रहिए the study scan.